Good morning dear students. Students, कल हमने मिलिन थॉमसन मेथड की दो प्रॉब्लम डिस्कस की थी। एक प्रॉब्लम में आपको रियल पार्ट दिया हुआ था और एक प्रॉब्लम में आपको इमेजिनरी पार्ट दिया हुआ था और आपसे कहा गया था कि एनालिटिक फंक्शन आपको बनाना है। आज जो प्रॉब्लम लेंगे वो कुछ अलग प्रकार की होगी, उसका भी सोल्यूशन हम करेंगे। तो आज की प्रॉब्लम लेते हैं, इस पर आपको लिखा हुआ है सामने स्क्रीन पर, if u minus v equal to x minus y x square plus four x y plus y square and f z and f z equal to u plus i v is an analytic function of z x plus i y, then find f z in terms of z. तो एफ जेड आपको क्या दिया हुआ है, u plus आई वी, और u minus we कितना दिया हुआ है, ये आपको ये दिया हुआ है। और आपसे क्या कहा गया है, एनालिटिक फंक्शन बनाइए। तब आप करेंगे क्या, इसमें आपने क्या लिया, आपने क्वेश्चन में सोल्यूशन करने में आपने एफ जेड लिया जो कि you plus आई भी दिया हुआ है। इसके अंदर आप आई की प्रोडक्ट करेंगे, जैसा कि आपको जब मेथड समझाया गया था वहाँ पर भी क्लियर किया गया था, वहाँ पर आप आई की आप प्रोडक्ट करेंगे। जब आप इसमें आई की प्रोडक्ट कर रहे हैं तो ये हो गया I u plus I square v, I square I square की वजह से माइनस हो गया। अब जब आपने रियल और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट किया है तो आपके पास क्या हो जाएगा, one plus I f z. ये जो आपके पास है one plus I f z u minus b plus I u plus b, ये भी आपके पास जो जब आपको मेथड समझाया गया था वहीं से ये भी लिया गया है। तो आपने क्या करा, अब यहाँ पर मतलब दोनों साइड को आपने क्या कर लिया, ऐड कर लिया। यहाँ पर ये वाली जो इक्वेशन फर्स्ट है इसको आपने फर्स्ट बोल दिया और इसको थोड़ी देर के लिए आप सेकंड बोल रहे हैं, दोनों को आपने क्या कर दिया, थोड़ी देर के लिए ऐड कर दिया और रियल और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट करके लिख लिया। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास आ गया एफ जेड कॉमन आ गया वन प्लस आई, इधर क्या होगा real part u minus b और इमेजिनरी में आई कॉमन ले लिया तो क्या हो गया you plus B हो गया। जैसा मेथड के समय के मेथड समझाते समय भी आपको बताया गया था वैसा ही काम यहाँ पर हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप में आप बढ़ते हैं। आपने क्या बोला यहाँ पर, ये जो आपके पास राइट हैंड साइड दी गई है इसको आपने क्या मान लिया, कैपिटल एफ जेड इसको डिनोट कर दिया। ये जो आपके पास दिया हुआ है कैपिटल एफ जेड आपने इसको कहा, और यहाँ पर you minus B को कैपिटल यू और you plus B को कैपिटल बी आपने कहा। तो ये आपके पास जो क्वेश्चन बना वो आपके पास ये इस फॉर्म में क्वेश्चन आ गया है कैपिटल यू प्लस आई। अब जो आपको दिया हुआ है वो you minus B दिया हुआ है, यानी कैपिटल यू कितना दिया हुआ है आपको, you minus B दिया हुआ है। तो जो आपको ये दिया हुआ है, तो चूंकि ये रियल पार्ट आपको दिया हुआ है you minus B, यहाँ पर इमेजिनरी पार्ट नहीं है, इसलिए आप इसको कैसे ट्रीट करेंगे, जैसे आपने फर्स्ट क्वेश्चन जो आपने मिलिन थॉमसन मेथड का लिया था उसमें आपने प्रोसीड किया था वैसे ही आप यहाँ पर काम करेंगे। अब आगे का काम आपको बिल्कुल वैसे ही होगा। पहले आपने वहाँ पर क्या किया था, यू का एक्स में पार्शियल डिफरेंशिएशन, वो आपने यहाँ पर कर दिया, ईजी है, कोई ऐसी बात नहीं है। जहाँ पर सिंपल फंक्शन है एक्स और वाई, उसमें आपने डिफरेंशिएशन किया। ऐसे ही आपने del u over del y निकाला। पहले फंक्शन को क्या कहा आपने, जब del u over del x निकाला तो इसको आपने कहा है फाइव वन एक्स वाई, जब वाई में करा तो फाइव टू एक्स वाई। फिर वही प्रोसीजर, एक्स के प्लेस पर जेड रखते हैं, वाई के प्लेस पर क्या रखा आपने, जीरो रखा। तो ये दो फंक्शन आपको मिले। अब मिलिन थॉमसन मेथड जो फर्स्ट टाइप वाला था उसमें आपने क्या करा, यहाँ पर क्या कर लिया, five one z zero minus I five two z zero. First step में जो आपने जो पहले वाले टाइप के क्वेश्चन किए थे, जब आपको रियल पार्ट दिया गया था तो बीच में माइनस था तो माइनस लिया आपने और दोनों का क्या कर दिया यहाँ पर इंटीग्रेशन आपने कर दिया। तो यहाँ पर आपको क्या मिलता है, ये टर्म मिलता है इंटीग्रेशन करने पर, ये वाला इंटीग्रेशन करना कोई भारी काम नहीं है, ईजी सा इंटीग्रेशन है। ये आपने क्या किया, अब आप क्या करते हैं, वैल्यू वापस करते हैं। कैपिटल एफ जेड कितना था, कैपिटल एफ जेड आपने किसके प्लेस पर लिया था, वन प्लस आई, और एफ जेड के प्लेस पर आपने कैपिटल एफ जेड लिया था, तो आपने वैल्यू यहाँ पर रिटर्न कर दी है। ये आपने एज इट इज़ रखा। तो एफ जेड कितना मिला आपके पास, one upon I, one minus I upon one plus I Z cube, इससे आपने डिवाइड कर लिया। एक नया कांस्टेंट आपने बोल दिया किसको, C upon one plus I को सी वन बोल दिया, और इसमें जो भी गुणा भाग करके आया आपके पास ये आ गया माइनस आई जेड क्यूब। तो ये आपके पास नया फंक्शन बन गया एफ जेड। ये क्या है आपके पास, एनालिटिक फंक्शन है जो आपको चाहिए था। तो क्वेश्चन बहुत ईजी है, इस टाइप के भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, केवल जो सिंपल सा आपके पास स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन दिया हुआ है जो आपको मेथड में ही बताया गया है। You plus आई भी दिया गया है, आई से आपने प्रोडक्ट की दोनों को ऐड कर लिया, एक फर्स्ट एक टर्म को कैपिटल you लिखा, एक को कैपिटल वी लिखा, और आपको पता है कि आपको कैपिटल यू दिया हुआ है क्योंकि रियल पार्ट आपको दिया हुआ है। तो आपने क्या करा, इसी तरीके से प्रोसीड किया, यू का एक्स में, यू का वाई में, phi one X Y, phi two X Y, phi one Z zero, phi two Z zero integration किया और बाद में कैपिटल एफ जेड की वैल्यू को आपने रिटर्न कर दिया। तो ये कोई बहुत भारी क्वेश्चन नहीं है, ईजी क्वेश्चन है, आप इजीली कर सकते हैं। आइए अब आज आगे बात करते हैं और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं मिलिंद थॉम्सन मेथड के बाद। Conformal Mapping नाम का भी एक टॉपिक है, टॉपिक है। Conformal Mapping और बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन, इनके न्यूमेरिकल भी कभी-कभी आ जाते हैं एक दो, तो छोटे-छोटे न्यूमेरिकल है वो आप कर सकते हैं इजीली। पहले ही तो समझ लीजिए है क्या। आपने ये लिखा, suppose that the transformation U X Y B X Y maps the two curve C one C two intersecting at the point P Z zero of Z plane on the two curve C one C two dash intersecting at P dash W zero. मतलब आपने ये कहा कि आपके पास दो ट्रांसफॉर्मेशन आपने लिए हुए हैं जिनको आप यू और बी कह रहे हैं। तो ये क्या कर रहे हैं, दो कोई कर्व हैं सी वन सी टू जो कि किसी पॉइंट जेड जीरो पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो उनको ये क्या कर रहे हैं, किसी दूसरे प्लेन में आप ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, C one C two dash curve में आप इनको ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, और जो कि किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हैं, पी डैश डब्ल्यू जीरो पर। तो आपने क्या करा, अपने कर्व्स को जेड प्लेन से किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, डब्ल्यू प्लेन में कन्वर्ट करना चाहते हैं। जैसा कि नीचे मैंने एग्जाम्पल भी लिखा हुआ है, ये आपके पास क्या होगा, ये एक कर्व हो गया, ये आपके पास सपोज आपने जेड प्लेन ले लिया, ये आपने डब्ल्यू प्लेन ले लिया, तो एक प्लेन से दूसरे प्लेन में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो ये जो आपने नीचे क्या कहा, if the angle between C one and C two at Z zero is equal to angle C one and C two dash at W zero. तो आपने ये कहा कि ये जो पॉइंट, जिन पॉइंट पर कर्व इंटरसेक्ट करते हैं सी वन और सी टू, जेड प्लेन में पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या है, Z zero is equal to C one dash and C two dash at W zero in W plane. तो अगर ये एंगल क्या है, सेम है, मतलब जो एंगल आपका जेड प्लेन में था वही दोनों कर्व के बीच एंगल डब्ल्यू प्लेन में ही है, then the transformation is called isogonal. तो ट्रांसफॉर्मेशन को आप क्या बोलते हैं, आइसोगोनल बोलते हैं। अगर आपका एंगल दोनों प्लेन में सेम ही बना रहा है, जो एंगल आपने जेड प्लेन में लिया था वही कन्वर्ट करने पर डब्ल्यू प्लेन में दोनों कर्व के बीच एंगल सेम है, तो क्या कहलाएगा, आइसोगोनल कहलाएँगे transformation. If the sense of rotation as well as magnitude of angle is preserved then the transformation is called conformal. मतलब अब आपके पास क्या है, अगर रोटेशन का सेंस और मैग्नीट्यूड, अगर रोटेशन और मैग्नीट्यूड दोनों क्या रहते हैं, सेम बने रहते हैं, तो ट्रांसफॉर्मेशन क्या कहलाता है, Conformal transformation कहलाता है। मतलब जितना एंगल है वो उतना ही बना रहे, मैग्नीट्यूड भी सेम बना रहे और उसका डायरेक्शन यानी रोटेशन भी सेम हो, तो ट्रांसफॉर्मेशन क्या कहलाता है, Conformal transformation कहलाता है। जैसे आपने यहाँ पर किया सी वन सी टू लिया, C one C dash C one C two dash के बीच निकाला, तो यहाँ पर एंगल सेम ही है, मैग्नीट्यूड भी सेम है, थीटा है जिसको आप बोल रहे हैं, तो ये क्या है आपके पास Conformal Mapping का एग्जाम्पल। इसके बाद एक टर्म आता है Mobius transformation. तो ये जो हमारे पास है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द फॉर्म, किस फॉर्म का, अगर आपको जेड और डब्ल्यू में कन्वर्ट करना है तो A Z plus B C Z plus W is called bilinear transformation of linear fraction transformation where A B C D are complex constant. A B C D सब कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टेंट है, तो ये जो डब्ल्यू है ये कहलाता है Mobius transformation कहलाता है। Such type of transformation was first studied by matrices and then it's it is something called Mobius transformation. तो जब आप इसकी गुणाभाग कर लेते हैं, एक साइड से दूसरी साइड में ले जाते हैं, तो ये आपको फॉर्मूला प्राप्त होता है। ये आपको कहाँ से मिला है, यहीं से मिला है, इस वाले इक्वेशन से, ये जो ऊपर दिया हुआ है डब्ल्यू इक्वल टू करके। तो इस ट्रांसफॉर्मेशन को आप क्या बोलते हैं, ये कहलाता है Mobius transformation कहलाता है। एक क्रॉस रेशियो का हमारे पास और फॉर्मूला भी होता है, ये कुछ इंपॉर्टेंट से फॉर्मूले हैं यहाँ पर। यहाँ से आपसे क्या कहा गया, Z one Z two Z three are distinct point, then the ये जो हमारे पास है रेशो, ये जो रेशो है Z four minus Z one Z two minus Z three Z two minus Z one Z four minus Z three, ये क्या कहलाता है, क्रॉस रेशो कहलाता है कोई भी चार पॉइंट का। तो ये भी आपको याद रखना है फॉर्मूला, कभी कभी इस पर क्वेश्चन आ जाता है। This ratio is invariant under bilinear transformation. तो ये रेशो क्या रहता है, इनवेरिएंट रहता है जब भी आप कोई ट्रांसफॉर्मेशन को एक प्लेन से दूसरे प्लेन में करते हैं। तो कभी कभी इन छोटे छोटे फॉर्मूलों पर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, लाइक इस फॉर्मूले पर, या ये जो ऊपर फॉर्मूला दिया गया है इस पर आपसे क्वेश्चन कभी कभी पूछ लिया जाता है जो ऊपर दिया हुआ। तो आइए इसे क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया फाइंड द, ये हमसे कहा गया image of circle z minus two equal to two under the Mobius transformation this. तो इस ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर जब आपने जेड से डब्ल्यू ट्रांसफॉर्मेशन में गए हैं तो आपको इमेज बतानी है कि सर्किल की इमेज कैसी बनेगी। तो आपने डब्ल्यू लिया z upon z plus one, तो ये मल्टीप्लाई की इधर से इधर, ये आ गया आपके पास जेड आ गया, तो जेड को आपने क्या कर लिया, एक साइड कर लिया, डब्ल्यू को एक साइड कर लिया। अब आपके पास क्या है, since z minus two equal to two, तो आपको mod z minus two equal to two circle की इक्वेशन दी गई, यानी ऐसा सर्किल जिसका सेंटर टू पर है और रेडियस भी क्या है टू है। आप जानते हैं जब मॉडुलस फंक्शन को आप खोलते हैं तो z minus two z bar minus two equals to two square, मतलब जब आप इसका मॉडुलस खोलेंगे तो modulus z equals to z dot z bar के इक्वल होता है, आप जानते ही हैं। तो आपने इसका यहाँ पर बार लिया तो टू पर तो बार का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जेड पर ही पड़ा है, जेड पर बार आ गया है, इधर का राइट हैंड साइड का आपने स्क्वायर कर दिया। जेड माइनस टू जब आपने लिया तो कितना आ गया आपके पास, जेड माइनस टू का वैल्यू रखना, जेड कितना है W upon one minus W, अभी भी आपने ऊपर से लिखी है जेड की वैल्यू, ये आ गया आपके पास। साथ ही साथ अब आपने क्या करा, आगे जब आप पढ़े तो जेड बार माइनस टू की वैल्यू को निकाला, ये आ गई। दोनों की वैल्यू को आपने क्या कर लिया, इक्वेशन नंबर टू में आपने रख लिया। इक्वेशन नंबर टू क्या है हमारे पास, वो ये रही। इस वाली इक्वेशन में आपने वैल्यू को रखा, पहले जेड माइनस टू निकाला, फिर जेड बार माइनस टू निकाला, दोनों की वैल्यू को इसमें रख रहे हैं तो ये आ गया आपके पास। मल्टीप्लाई करी, थोड़ी कैलकुलेशन की, तो आपके पास ये इक्वेशन आ गई। W W bar W plus W bar इस टाइप से करके। तो आप जानते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू बार किसके इक्वल हो जाएगा, U square plus V square के, क्योंकि डब्ल्यू इक्वल टू किसके होता है, you plus I B के। तो जब आप इसके बार से यानी you minus I B से इसको गुणा करते हैं तो ये कितना जाता है, U square plus V square. W plus W bar यानी you plus I B में you minus I B को जोड़ेंगे तो टू you आ जाएगा। तो U square plus V square ये आ गया आपके पास। तो ये कैसे सर्किल की इक्वेशन है, जिसका सेंटर क्या होता है, इस टाइप जब आपको सर्किल की इक्वेशन मिलती है U square plus V square minus four by five U, तो ये क्या होता है, सेंटर माइनस जी और माइनस एफ, और रेडियस क्या होती है, G square plus F square minus C की पावर वन बाई टू। ये आपने ट्वेल्थ क्लास में फॉर्मूला पढ़ा हो, जो कोऑर्डिनेट का आपने थोड़ा स्टडी की होगी कि सर्किल जिसके सेंटर माइनस जी और एफ है, जिसकी सर्किल जिसकी इक्वेशन इस फॉर्म में दी हुई होती है A square plus B square minus two G F plus two H Y करके, तो यहाँ पर क्या होता है, सेंटर माइनस जी और एफ, तो और ये कितना होता है, रेडियस कितना होता है, G square plus F square minus C की पावर वन बाई टू। तो यहाँ पर जी तो हमें दिया हुआ है two G X two F Y आना चाहिए था, वो जीरो है, तो टू जी आपको दिया हुआ है, जी कितना दिया हुआ है टू बाई फाइव, क्योंकि वन बाई टू होता है फॉर्मूले में। ये हो गया आपके पास, एफ कितना हो गया जीरो, जब दोनों का स्क्वायर करा माइनस एक कांस्टेंट को आपने कांस्टेंट कितना है यहाँ पर सीधे रखा है, जिसको सेंटर ही बोल सकते हैं, वो जीरो है, इसको हटाया तो कितना आ गया आपके पास टू बाई फाइव ये आपको मिल गया है। इमेज ऑफ सर्किल क्या हो जाएगी, यानी इमेज क्या हो गई, ये सर्किल कैसा हो गया with centre two point two by five और जीरो, और रेडियस कितनी आ गई आपके पास टू बाई फाइव आपके पास आ गई है। जी और एफ आपने कहाँ से निकाले, जी आपके पास क्या होता है, जी होता है ये कांस्टेंट जो यहाँ पर दिया हुआ होता है, माइनस जी, माइनस जी और माइनस एफ बोलते हैं सेंटर को, तो जी तो ये हो गया आपके पास, और एफ कितना होता है आपके पास, एफ होता है जो, जो वी के साथ दिया हुआ होता है यहाँ नेक्स्ट टर्म में, जो कि वी हमारे पास नहीं है, तो वो कितना हो गया है, जीरो हो गया है। सेंटर के लिए वन बाई टू होता है, इसलिए क्या हो गया है टू बाई फाइव हो गया है। रेडियस आपने इस फॉर्मूले से कैलकुलेट कर ली है। तो कभी कभी ऐसा क्वेश्चन भी आता है, लेकिन अब जो आगे मैं आपको क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, तो इनको आप देख लीजिए। दो तीन क्वेश्चन बिल्कुल एक ही टाइप के हमने करे हुए हैं सोल्व, आप देख लेंगे एक बार इनको। आगे जो क्वेश्चन दिए हुए हैं देखते हैं ध्यान से। ये दिया गया आपको, find the bilinear transformation which maps the point Z one Z two Z three into point W one W two W three respectively. मतलब आपको ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन बताना है जो जेड प्लेन में दिए हुए इन पॉइंट्स को क्या करे, डब्ल्यू पॉइंट पॉइंट डब्ल्यू प्लेन में क्या कर दे, कन्वर्ट कर दे। तो मतलब Z one Z two Z three दिया हुआ है और W one W two W three दिया हुआ है। तो इसके लिए हम एक फॉर्मूला यूज करते हैं। तो bilinear transformation which transform Z one Z two Z three Respectively into W one W two W three ये जेड थ्री है, थोड़ा गलती से लिखा हुआ है वहाँ पर जेड टू। तो आपने क्या करा, ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन का क्या फॉर्मूला होता है, इसको आप याद कर लेंगे। दो फॉर्मूले आपने ऊपर याद किए हैं कि इसको भी याद रखेंगे कि ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन जो Z one Z two Z three को W one W two W three में ट्रांसफॉर्मेशन कर दे तो क्या होता है, W minus W one W two minus W three W one minus W two W three minus W. जैसा इधर है वैसे ही सेम जेड में रहेगा, Z minus Z one Z two minus Z three Z one minus Z two Z three minus Z. जैसे डब्लू में है तो मतलब एक साइड ही आपको याद करनी है फॉर्मूले की, दूसरी साइड का फॉर्मूला वैसे ही याद हो जाएगा। अब आपने क्या करा, सारी वैल्यू आपके पास है Z one Z two Z three W one W two W three, इन सारी वैल्यूज़ को आपने रखा इसके अंदर। इसके बाद आपने अपनी कैलकुलेशन की रियल और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट करने के लिए। ये कैलकुलेशन के स्टेप आपको स्वयं करने हैं, क्योंकि कैलकुलेशन में ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि आपको मेनली टॉपिक कंसेप्ट आपको बताना है। कैलकुलेशन आप भी कर सकते हैं कि आपको क्या करना है, अब डब्लू को सेपरेट करना है जेड से, तो आपने यहाँ पर क्या कर लिया, यहाँ पर इजी स्टेप भी दिए हुए, जैसे यहाँ पर क्या कर दिया आपने वन प्लस आई दे रखा है तो वन प्लस आई इधर भी आ रहा है कहीं, तो उससे क्या कर लिया, स्क्वायर कर लिया, ऊपर से हटाने के लिए मल्टीप्लाई, मतलब एक तरीके से आपने क्या कर दिया, कॉन्जुगेट से गुणा कर दी, कॉन्जुगेट से भाग कर दी, आयोटा प्लस वन यानी वन प्लस आयोटा की गुणा की आपने, इससे कॉन्जुगेट वन माइनस आयोटा से गुणा की और वन माइनस आयोटा से आपने क्या कर दी, भाग कर दी। राइट हैंड साइड में भी आपने क्या करा, टू प्लस आयोटा का कॉन्जुगेट टू माइनस आयोटा लिया, उससे गुणा की, उससे क्या कर दी, भाग कर दी। यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा, इधर डब्लू माइनस वन आ जाएगा, ये वन माइनस वन हो जाए, ये वन प्लस वन हो जाएगा नीचे, A plus B A minus B, ऐसे ही A plus B A minus B, ये सेपरेट हो गया, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर भी कैंसिल हो गया, तो डब्लू एक साइड आ जाएगा और आपका जेड एक साइड आ जाएगा। तो जब डब्लू और जेड आपके पास सेपरेट हो जाएंगे तो आपको क्या कहेंगे, ये आपको क्या मिल जाएगा, रिक्वायर्ड ट्रांसफॉर्मेशन मिल जाएगा। थोड़ी कैलकुलेशन आपको कर लेनी है, गुणा भाग करनी है, डब्लू और जेड को सेपरेट करना है। और ले लेते हैं क्वेश्चन इसका, एक और क्वेश्चन दिया गया, find the bilinear transformation which maps, ये पॉइंट आपको दे रखे हैं into W one W two W three. तो फिर से वही काम है, वैसा ही काम आपको करना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि आते रहते हैं, तो इनको आपको ध्यान से करना है। तो ये आपने क्या करा, यहाँ पर आपने लिया है ये एक और आपको पॉइंट दे रखे हैं W one W two W three Z one Z two Z three. तो फिर से वही फॉर्मूला ये आपने यूज़ किया, इसको याद भी करना है। एक साइड जैसे मैंने कहा एक साइड याद कर लेगी, दूसरी साइड याद हो जाएगी। W minus W one W two minus W three W one minus W three W three minus W Z minus Z one Z two minus Z three Z one minus Z two Z three minus Z. तो ये जब आपने फिर से फॉर्मूला में वैल्यू रखी, ये सारी वैल्यू आपके पास है डब्लू वन डब्लू टू, तो जब आपने इसको कैलकुलेट किया, जो कैंसिल हो रहा था उनको कैंसिल किया, तो ये आपके पास बना W equals to minus one upon Z आपको मिल गया। एक और क्वेश्चन आपको नीचे दिया हुआ है, find the bilinear transformation that maps the zero minus I minus one into this. तो फिर से आपको Z one Z two Z three दिया हुआ है, फिर से आपने वैल्यू रख ली, फिर से आपने यहाँ पर सेपरेट किया है।
सेपरेट करने के बाद डब्ल्यू एक साइड जेड एक साइड, तो जब ये हो जाएगा तो ये आपको ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ भी मिल जाएगा। आई की गुणा भाग, कॉन्जुगेट से गुणा भाग, ये आप पहले से ही जानते हैं, ये आप इजीली कर सकते हैं। तो फॉर्मूला आपके पास एक ही है ट्रांसफॉर्मेशन करने का, सिंपल था, इसको आप याद कर लीजिए। इस फॉर्मूले के ऊपर कभी-कभी क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसलिए तीन क्वेश्चन मैंने आपके नोट्स में भी आपको एक्स्ट्रा में प्रोवाइड करवाए हैं और यहाँ पर भी आपको सॉल्व करके दिखाए हैं। तो फॉर्मूला ईजी है, आप गुणा भाग ईजिली कर सकते हैं, कॉन्जुगेट से गुणा भाग करना, इधर उधर मल्टीप्लाई करना, ये आपको अच्छे से आता है। तो इस टॉपिक के साथ ही आपकी यूनिट नंबर फोर पूरी तरीके से फिनिश हो गई है, कोई भी टॉपिक इसका छुटा हुआ नहीं है। बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन भी हो गया है, Mobius transformation, conformal Mapping की डेफिनेशन आप याद कर लें, क्योंकि लास्ट ईयर Conformal Mapping की डेफिनेशन पूछ ली गई थी, what is conformal mapping, तो मैंने Conformal Mapping को विद एग्जाम्पल भी आपको समझाया है, उनका डायग्राम भी बनाकर दिखाया है, तो वो आप याद करें। इस टाइप के क्वेश्चन भी कभी-कभी आ जाते हैं, जैसे मैंने आपको लास्ट में सॉल्व कराए हैं, ठीक है। तो ये आपकी फोर्थ यूनिट आज पूरी हुई है वीडियो लेक्चर्स में, हालांकि पहले ही हम आपको नोट्स की फॉर्म में भेज चुके हैं, लेकिन वीडियो लेक्चर भी बनवाए हैं। अब जो नेक्स्ट आपका लेक्चर होगा उसमें यूनिट नंबर फाइव यानी कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन हम शुरू करेंगे। आप इन सभी लेक्चर्स को अच्छे से देखते रहिए और अपनी तैयारी करते रहिए। Thank you.